नमस्कार, मैं हूँ मनीषा झा। आस्था के इस प्रोग्राम में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सावन में विशेषता महादेव की पूजा क्यों की जाती है, आइए जानते हैं आचार्य कृष्ण महाराज जी से। आचार्य जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है। सावन में विशेषता महादेव की पूजा की जाती है, ऐसा क्यों है?
श्रावण मास का विशेष महत्व के बारे में, श्रावण मास में की गई पूजाएँ। शिव और पार्वती मृत्यु लोक में भ्रमण करते हैं और इस समय जो भी पूजाएँ की जाती हैं शिव को अति प्रिय है। श्रावण मास शिव जी को अनंत प्रिय मासों में से माना जाता है। इस मास में शिवरात्रि आती है, नाग पंचमी आती है, विशेष विशेष पर्व आते हैं जिस मासों में इस किसी भी प्रकार की शिव जी की आराधना करने से अनंत कोटि फल प्राप्त होता है और जिस मनोकामनाओं के द्वारा यह कार्य किया जाता है, जो भी उपासना की जाती है, उसमें शीघ्र फल की प्राप्ति होती है। एवं शिव जी श्रावण मास में हर प्राणी के ऊपर अपनी पूरी कृपा निरंतर बनाए रखते हैं और उनका निरंतर कृपा बनाए रखते हैं एवं उनकी कृपा से प्राणियों को हर प्रकार के जीवन में आर्थिक, भौतिक और शारीरिक सुखों की उपलब्धि प्राप्त होती है।
आचार्य जी, सावन कब से शुरू हो रहा है और इसका समापन कब होगा, और साथ में ही इस बार कितने सोमवार हैं जो बढ़ेंगे?
इस वर्ष श्रावण मास 25 जुलाई 2021 से प्रारंभ होगा, 22 अगस्त 2021 को इसका समापन होगा। यह माह बहुत ही महत्वपूर्ण माह माना जाता है। इसका प्रारंभ इसका प्रारंभ विशेष पर्व से होता है। जैसे कि अभी आपको बताया गया कि गुरु पूर्णिमा, गुरु पूर्णिमा के समापन होते ही श्रावण मास प्रारंभ होता है और ब्राह्मणों की वैदिक पद्धति में जो ब्राह्मणों का सबसे बड़ा त्यौहार है उसे कहते हैं श्रावणी कर्म। श्रावण का त्यौहार जो हमारा आता है ब्राह्मणों का, जो देवताओं में भी श्रेष्ठ माना जाता है, वह आएगा 22 अगस्त 2021 को। इस दिन ब्राह्मणों को अपनी गायत्री देवी को प्रसन्न करने के लिए एवं उसके गुरु मंत्र द्वारा दिए गए यज्ञोपवीत संस्कार से उसका पूजन होता है, विधि विधान से जो एक वर्ष तक निरंतर चलता है। उस यज्ञोपवीतों का पूजन होना ब्राह्मण को ही द्विज की उपाधि प्राप्त हुई है। जो यज्ञोपवीत जिसका होता है, ब्राह्मण का स्पेशल यज्ञोपवीत होता है विशेषता, जिसकी बगैर यज्ञोपवीत के कोई भी ब्राह्मण वैदिक काल में वेद की शिक्षा ग्रहण नहीं कर सकता, शास्त्र की शिक्षा ग्रहण नहीं करता, परंतु जैसे ही यह संस्कार होता है तो यज्ञोपवीत संस्कार होता है, उसको हम यज्ञोपवीत संस्कार कहते हैं। जिस यज्ञोपवीत संस्कार का हर वर्ष श्रावण मास की पूर्णमासी को श्रावणी कर्म होता है, जो गंगा जी के जल में, जमुना जी के जल में, किसी भी तालाब में, पोखरे में, जैसी जहाँ पे व्यवस्था होती हैं उन जगह पे जाकर इसका पूजन होता है। और इसी पूजन के दौरान श्रावण मास की पूर्णता समाप्ति होती है और भाद्रपद की शुरुआत हो जाती है। इस श्रावण मास में चार सोमवार होंगे, जिसमें सभी से निवेदन है कि देवाधिदेव महादेव की सभी लोग निरंतर आराधना करें एवं अपने जीवन को सुखद और समृद्ध बनाएं।
तो आचार्य जी, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ में जुड़ने के लिए। तो फिलहाल के लिए इतना ही। आस्था से जुड़ी और भी जानकारियों के लिए बने रहिए ABNN NEWS के साथ। नमस्कार।